हेलो बच्चा लोग, welcome to Initiator Academy. Question में पूछा गया है which of the following which of the following compound will be most readily dehydrated. तो बच्चे डिहाइड्रेशन का मतलब क्या होता है? That is loss of water molecule. Dehydration का मतलब दैट इज लॉस ऑफ, यहाँ पे आ जाएगा वाटर मॉलिक्यूल। वाटर मॉलिक्यूल का यहाँ पर आपके पास क्या हो रहा है? लॉस हो रहा है। और इसके दौरान इंटरमीडिएट क्या बनता है? यहाँ पर आपके पास जो वो इंटरमीडिएट बनेगा दैट इज अ कार्बोकेटाइन जो है ये हमारे पास यहाँ से बन जाएगा। देखिए यहाँ पर कंपाउंड दिया हो, यहाँ से आ जाएगा सी एच थ्री, यहाँ पे आएगा कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, यहाँ पर इस तरह से आपके पास ये कंपाउंड दिया, यहाँ पे ओ एच। तो यहाँ पर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, H पॉजिटिव डेफिनेटली यहाँ पे अटैक करने वाला है। तो यहाँ से क्या होगा, ये कुछ इस तरह से बनेगा C H three double bond oxygen, यहाँ पे आपके पास आ जाएगा लाइक दिस, और यहाँ पे आपके पास आ जाएगा ओ एच टू, और इधर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। तो ये यहाँ से निकल गया। तो फर्दर आप देखोगे आपके पास क्या हो जाएगा, आपके पास कुछ इस तरह का सिनेरियो बन जाएगा। यहाँ से आएगा डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, यहाँ पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। अब ये जो ग्रुप है इसका ग्रुप का कौन सा इफेक्ट होता है? माइनस आई इफेक्ट। दूसरे केस में देखो यहाँ पर भी हमारे पास क्या जाएगा, दैट इज पॉजिटिव चार्ज। तीसरे केस में पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर आएगा और चौथे केस में पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे आ जाएगा। तो देखिए ये जो C double bond O group है ये यहाँ पे देखिए और ये यहाँ पे आप देखिए, तो यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज जो है वो बहुत ही डायरेक्टली उस कार्बन एटम के पास, कार्बन एटम के पास है जो इसके साथ जुड़ा हुआ है। तो इसका मतलब यहाँ से आपके पास हो गया ये जो कार्बोकेटाइन है ये अनस्टेबल होगा। सिमिलरली यहाँ पर भी पॉजिटिव चार्ज है तो ये भी क्या होगा, अनस्टेबल होगा। लेकिन इधर देखिए ये हमारे पास सेकंड कार्बन एटम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, दूर है, और जानते हैं हम लोग डिस्टेंस के साथ माइनस आई इफेक्ट क्या करता है, डिक्रीज, तो ये ज्यादा स्टेबल होगा। इसका मतलब इन तीनों में से ये आसानी से डिहाइड्रेट होगा। तो फाइनल आंसर कौन सा आ जाएगा, फाइनल आंसर बनेगा third option. Kindly like and subscribe my channel for more such videos. Thank you.